नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Evergreen Nuskhe में। दोस्तों, हर लड़की हर महिला चाहती है और लड़की ही क्यों, हर लड़का हर पुरुष चाहता है कि उसकी स्किन हमेशा बेदाग रहे, उसकी स्किन में किसी प्रकार का कोई दाग धब्बा ना हो, हमेशा उसकी स्किन साफ, बेदाग, चमकदार और यंग दिखे। तो दोस्तों, ऐसे में अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी स्किन लंबे समय तक जवान, चमकदार और बेहद खूबसूरत दिखे, आपकी स्किन से दाग धब्बे, झुर्रियाँ कोसों दूर रहे, आपकी स्किन में हमेशा एक चमक बनी रहे, आपकी स्किन टाइट रहे, लंबे समय तक आपकी स्किन खूबसूरत यंग दिखे, तो आज की रेमेडी खास आपके लिए है। जो लोग अपनी स्किन में हो रहे दाग धब्बों से परेशान है, जिनकी वजह से उनकी स्किन बेहद डल दिखती है, चमक नहीं है, कोई पिंपल्स वगैरह या पिंपल्स से हो रहे दाग धब्बे या निशान से आप परेशान हैं, आंखों के नीचे काले घेरे हो रहे हैं, जिन लोगों की स्किन में ढीलापन, झुर्रियाँ, फाइन लाइंस दिखने लग गई हैं, क्योंकि तीस की उम्र के बाद से हमारी स्किन में एजिंग साइन दिखना शुरू हो जाता है, आंखों के आसपास बारीक लाइनों के रूप में या फिर मुंह के आसपास झुर्रियाँ, फाइन लाइंस दिखने लगती हैं और जैसे जैसे उम्र बढ़ती है ये चीज़ें और भी ज़्यादा गहरी होने लगती हैं। तो अगर आपने स्किन पे हो रही झुर्रियाँ, फाइन लाइन से छुटकारा पाना चाहते हैं, स्किन में कसावट लाना चाहते हैं, तो ये रेमेडी आप सभी के लिए है। इस रेमेडी को कोई भी उम्र के लोग लगा सकते हैं क्योंकि ये नेचुरल चीज़ से बना है तो इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा। इसे लगाने के बाद से आपकी स्किन इंस्टेंटली ग्लो करेगी। बहुत ही बेहतरीन फेस पैक मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। इसे लगाने से आपकी स्किन टाइट होगी, पूरी तरह एजिंग प्रोसेस डिले हो जाएगा, लंबे समय तक आपकी स्किन खूबसूरत, बेदाग और यंग बनी रहेगी। तो आप इसे ज़रूर ज़रूर ट्राई करें और कॉमेंट में मुझे ज़रूर बताएँ कि आज की खूबसूरत रेमेडी कैसी लगी। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर करें। तो चलिए इस मैजिकल फेस पैक को बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना होगा एक क्लीन एम्प्टी बोल। तो जो भी चीज़ मैं इसमें यूज़ करने वाली हूँ वो सारी चीज़ें आपके किचन में या आपके घर में मिल ही जाएगी। तो पहला ingredient जो इस रेमेडी के लिए मैं लेने वाली हूँ वो है कोका पाउडर। कोका पाउडर वही जिसका अक्सर हम केक शेक या कोल्ड coffee वगैरह बनाने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, कोका पाउडर बहुत कम लोग जानते हैं कि ये स्किन केयर के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है और बहुत ही बेस्ट है हमारी स्किन केयर के लिए। दोस्तों, स्किन में नमी, ग्लो और कसावट के लिए कोकोआ पाउडर बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो दोस्तों, अगर आप अपनी स्किन में सॉफ्टनेस चाहते हैं, अपनी स्किन की चमक को बढ़ाना चाहते हैं, आप चाहते हैं आपकी स्किन में कसावट आए, टाइट बने आपकी स्किन, तो कोकोआ पाउडर से बनी ये रेमेडी आप ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। दोस्तों, धूल प्रदूषण से हमारी जो स्किन बेजान हो जाती है, डैमेज हो जाती है, उस स्किन को रिपेयर करने के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। आपके स्किन से डेड सेल्स को अच्छे से हटाता है और स्किन में कसावट बनी रहती है इसे लगाने से। ढीली स्किन है, लूज स्किन हो गई है तो कोकोआ पाउडर सबसे बेस्ट है स्किन में कसावट लाने के लिए। कोकोआ पाउडर आपकी स्किन में कसावट आने के साथ साथ आंखों के नीचे अगर काले घेरे हैं या पफी स्किन से आप परेशान हैं तो इससे छुटकारा दिलाता है। आपकी स्किन से दाग धब्बों को दूर करता है, आपकी स्किन में रंगत लाता है, आपकी स्किन को हेल्दी बनाता है। दोस्तों, कोकोआ पाउडर आपके स्किन को हाइड्रेट रखने में हेल्प करता है, आपकी स्किन की डेंसिटी को बढ़ाता है। तो एक चम्मच आपको कोकोआ पाउडर लेना है। अब जो दूसरा ingredient मैं लेने वाली दोस्तों वो है coffee. जी हाँ दोस्तों, coffee पाउडर। अगर आप पिंपल्स, दाग धब्बे, झुर्रियों से परेशान हैं तो इसे लगाने के बाद से आपकी वो सारी चिंताएं दूर हो जाएंगी, क्योंकि चेहरे से जुड़ी हर एक समस्या का समाधान इस coffee में है। दोस्तों, अगर आपको किसी पार्टी में जाना है और आपकी स्किन में कोई चमक नहीं है तो आप चाहते हैं ऐसी कोई रेमेडी जिससे आपके इंस्टेंट चमक आ जाए, क्योंकि रेमेडी जो होती है कोई भी नेचुरल, वो धीरे धीरे आपकी स्किन में फ़र्क करती है, लेकिन ये रेमेडी ऐसी है जिसे लगाने की एक बार से ही तुरंत चमक आ जाती है स्किन में। तो ऐसे में ये रेमेडी आपके बहुत ही काम आ सकती है। त्वचा के रंग को निखारने में coffee बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। coffee में ढेर सारा एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है, साथ ही इसमें कई सारे ऐसी चीज़ें पाई जाती हैं जो आपकी स्किन से फाइन लाइंस और झुर्रियों को पड़ने से रोकती हैं, आपकी स्किन को गहराई से साफ करती है, दाग धब्बों को दूर करती है, कोई पिंपल्स वगैरह के निशान है उसे दूर करने में हेल्प करती है, चेहरे में कसावट लेकर के आती है, चेहरे में चमक को बढ़ाती है, जिससे पूरे चेहरे की सुंदरता और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। क्योंकि coffee पाउडर हल्का दानेदार होता है तो ये स्क्रब का भी बहुत ही अच्छे से काम करता है आपकी स्किन पर। अगर आपकी आंखों के नीचे कोई सूजन वगैरह है तो उसे भी ये कम करता है। तो जितना हमने कोको पाउडर लिया था एक छोटा चम्मच, उतना ही हम coffee पाउडर लेंगे। अब इसके बाद मैं इसमें डालने वाली हूँ दोस्तों आधा चम्मच शहद। दोस्तों इस फेस पैक को बनाते समय अगर हम इसमें शहद मिला दें तो इस फेस पैक की गुणवत्ता और भी ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि दोस्तों शहद में कई सारे ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारी स्किन में हो रहे दाग धब्बे, कील मुहासे और झुर्रियों से मुकाबला करने में हेल्प करते हैं। शहद हमारी स्किन पोर्स में जमी जितनी भी इम्प्योरिटीज़ हैं उनको बाहर निकालता है और हमारी स्किन में चमक को बढ़ाता है। दरअसल शहद में एंटीबैक्टीरियल, एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण हैं जो मुहासे की वजह बनने वाले बैक्टीरिया से लड़ने का काम करते हैं। साथ ही मुहासों से होने वाली स्किन में सूजन को भी ये कम करते हैं। इसके अलावा शहद में एंटीऑक्सीडेंट गुण भी हैं जो हमारी स्किन से जुड़ी कई समस्याओं को दूर करता है और हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करता है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा कच्चा दूध, करीब दो चम्मच, इससे ज़्यादा नहीं डालेंगे वरना बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा, तो इतना पतला हमें नहीं चाहिए होगा। तो कच्चा दूध अगर आपके पास नहीं है तो आप उबला हुआ दूध जो होता है उसे ठंडा करके आप ले सकते हैं, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि कच्चा दूध ही आप लीजिए। दोस्तों कच्चे दूध में लैक्टिक एसिड होता है जो आपकी स्किन को चमकदार बनाता है। इसे लगाने से हमारी स्किन नर्म और मुलायम बनती है, हमारी स्किन मॉइस्चराइज होती है और इसमें कई सारे ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो हमारे मुहासों से लड़ने में हेल्प करते हैं। हमारी स्किन को लंबे समय तक जवान और खूबसूरत बनाता है दूध। आपकी स्किन की रंगत को निखार कर आपकी स्किन को बेदाग बनाता है। इसे लगाने से स्किन फ्रेश नजर आती है। इसके अलावा दोस्तों कच्चे दूध में एंटी टैनिंग एजेंट पाई जाती है जो सूरज की रोशनी से होने वाले सांवलापन या सनबर्न या टैनिंग से आपको निजात दिलाता है। इसके बाद दोस्तों हम इसमें डालने वाले हैं थोड़ा सा नींबू का रस, क्योंकि नींबू में विटामिन सी है जो आपके स्किन पे से झुर्रियों को कम करेगा और दाग धब्बों को हटाएगा। नींबू में एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ हैं जो कि फ्री रेडिकल्स को ख़त्म कर आपकी स्किन को हेल्दी बनाएगा। दोस्तों नींबू हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। हर तरह की स्किन की प्रॉब्लम्स नींबू से दूर की जा सकती है, लेकिन इसको कभी भी डायरेक्ट नहीं लगाना चाहिए। जब भी आप इसे लगाएं किसी न किसी चीज़ में मिक्स करके लगाएं। तो दोस्तों इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद ये देखिए थोड़ा रनिंग कंसिस्टेंसी में दिख रहा है। अगर आपको लग रहा है कि ये लगाने के बाद मैसी सा हो जाएगा तो ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों, बेफिक्र होकर आप इसे लगाइए, बिल्कुल भी मैसी नहीं होगा। ये आपके चेहरे पर लगाते ही ये चिपक जाएगा आपकी स्किन पर। तो बहुत ही बढ़िया, शानदार, बेहतरीन फेस पैक बनकर रेडी हो गया है। एकदम मैजिकल फेस पैक है। अगर आप इसे लगाएंगे फेस पर तो आप Facial से भी कई गुना ज़्यादा आपको खुद ही चेहरे पर साफ फ़र्क दिखाई देगा। तो दोस्तों इस फेस पैक को आपको लगाना कैसे ये मैं आपको बता देती हूँ। दोस्तों वैसे तो इस फेस पैक को आप कभी भी लगा सकते हैं, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि आप इसे शाम के समय पे लगाइए। तो इसे जब भी आप लगाएं अपनी स्किन को पहले अच्छे से क्लीन कर लीजिए, फेस वॉश की हेल्प से या फिर किसी क्लेंजर की हेल्प से क्लीन कर लीजिए। उसके बाद ये फेस पैक अपनी स्किन पर थोड़ा-थोड़ा करके पहले लगाइए और उसको फिर सर्कुलर मोशन में आपको मसाज करनी है तीन से चार मिनट तक। फिर उसके बाद एक मोटी सी लेयर अपनी स्किन पर इसकी लगा लीजिए और जब ये सूख जाए पंद्रह से बीस मिनट के बाद ये सूख जाता है। थोड़ा सा चिपचिपा लगेगा क्योंकि हमने इसमें शहद मिलाया है, तो उसके बाद आपको अपने फेस को नॉर्मल वाटर से अच्छे से धो लेना है। तो हफ्ते में आप इसे तीन दिन लगाइए। तो इस रेमेडी को आप अपने चेहरे के अलावा गर्दन की साइड पर, क्योंकि गर्दन की तरफ भी, भी काला कालापन आ ही जाता है, और हाथों में लगा सकते हैं इसको। तो इसे लगाने के बाद से ही आप अपनी स्किन पर इंस्टेंट निखार देखेंगे, इंस्टेंट चमक देखेंगे, साफ साफ फ़र्क आप अपने चेहरे पर खुद देख पाएंगे। बहुत ही बढ़िया आपकी स्किन हो जाएगी। जैसे जैसे आप इसे लगाते रहेंगे दाग धब्बे दूर होते जाएंगे, स्किन में कसावट आ जाएगी, स्किन आपकी टाइट होगी, झुर्रियाँ, फाइन लाइन्स या पिंपल्स वगैरह तो उनसे आपको छुटकारा मिल जाएगा। आंखों के नीचे काले घेरे तो वो भी दूर हो जाएंगे, पफीनेस है आंखों के नीचे तो वो भी दूर हो जाएगी। तो दोस्तों बहुत ही बढ़िया, बहुत ही उम्दा, बहुत ही बेहतरीन रेमेडी मैंने आपके साथ साझा की है। आप इसे ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिए। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही कमाल के, बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स हैं इसके। तो दोस्तों आप इस रेमेडी को ज़रूर बनाइए, लगाइए और इसके ढेरों फ़ायदे उठाइए। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ आज की रेमेडी आपके लिए बहुत हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको आज की रेमेडी इससे मिली जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। चैनल में नहीं है तो उसे सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो घंटी का बटन है उसे भी ज़रूर बजा दीजिए ताकि आने वाली कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। तो मैं मिलती हूँ बहुत जल्द किसी और नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।